नमस्कार मैं हुने की तोर आप देख रहे हैं सत्यहिंदी.com चली एक निज़र डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर मनिपूर के मुख्यमंतरी एन्बिरेंज सिंग नहीं है साफ कर दिया है कि वह अपने पच्छे स्टीफा नहीं देंगे आपको बता दे कि राज्य में जारी हिंसक घटनाओं को लेकर लगातार कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं और मुख्यमंतरी के स्टीफे की भी मांग की जा रही है इस बीच खबर है कि मुख्यमंतरी एन्बिरेंज सिंग ने एक इंटर्वियू के दौरान कहा कि स्टीफे का तो सवाल ही नहीं है लेकिन अगर कींद्री नेत्रे तु बोले तो वह ऐसा करने को तयार है दरसल हिंसा प्रभावित मनिपूर में दो महिलाओं को निर्वस्तर कर घुमाये जाने का वीडियो सामने आने के बाद से ही विपक्ष मनिपूर के मुख्यमंतरी एन्बिरेंज सिंग के स्टीफे की मांग उठा रहा है इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मताबिक बिरिन सिंग से सवाल किया गया कि उनके स्टीफे की चर्चाएं हो रही है और इस तरह की भी बाते हो रही है कि बीजेपी उनसे स्टीफे के लिए कह सकती है इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मनिपूर की जनता ने उन्हें चुना है और उन्होंने कहा कि स्तीफे का सवाल ही नहीं है लेकिन हाँ अगर कींद्री नित्रतु कहता है और मनिपूर की जनता चाहेगी तो मैं अपना पत छोड़ दूँगा कींद्र सरकार द्वारा DNA टेकनलोजी विध्यक वापस लिये जाने को लेकर कॉंग्रिस नीता जैराम रमेश ने कींद्र पर निशाना साधा है जैराम रमेश ने कहा कि बीजेपी के नित्रित वाली सरकार पल्याप्त सुरक्षा उपाय नहीं चाहती थी इसलिए इसे वापस ले लिया गया कॉंग्रिस महासाचीव ने मंगलवार 25 शुलाई को ट्वीट कर लिखा कि कल मोधी सरकार ने चुपचाप DNA टेकनलोजी विनियमन विध्यक 2019 को वापस लिया विध्यक को S&T स्थाई समीती ने विस्तार से जाच की थी जिसने कई महत्वपूर्ण संशोधनों का सुझाव दिया था ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि विध्यक के प्राफधानों का दुरूपयोग ना हो कॉंग्रिस नेता ने बताया कि स्थाई समीती के कुछ सदस्यों ने आसहमती के नोट भी प्रस्तुत किये थे समीती की रिपोर्ट 3 फरवरी 2021 को प्रस्तुत की गई थी उन्होंने कहा कि अब मोदी सरकार का कहना है कि विध्यक की अधिकांश प्राफधानों को पहले ही अप्राधिक प्रकिरिया अधिनियम 2022 का हिस्सा बना दिया गया है और इसलिए डियन्ने विध्यक की आवशकता नहीं है चैराम रमेश ने आगे कहा कि वास्तव में असल कारण है है कि मोदी सरकार स्थाई समीती द्वारा अनुशनसित विस्तरत सुरक्षा उपायों को नहीं चाहती थी और अपनी रिपोर्ट जल्द सौंपने के लिए दबाव डालने के बाद इसे अंदेखा करने का फैसला किया चांच के लिए विज्ञान और प्रिद्योगी की पर्यावरण वन और जल्वायों परिवर्तन पर एक संसद्य पैनल के पास फेचा गया था यांशोशन के आरोपों का सामना कर रहे बीजेपी सांसक ब्रिजभूशन सिंग इस समय जमानत पर है इस बीच खबर है कि वीफाइ के समिध duplic के अनुसार राज्यों की कारेकारी समीतिके सदस्यों को ही चुनाव में वोटर्स लिस्ट में शामल किया जा सकता है। W.F.I. समिधान के अनुसार मानेत अप्राप्त एकाई केवल अपनी कारेकारे समीती के सदस्यों को चुनाओं में पृतिनिदित करने के लिए नामित कर सकती है। मुई बिजबुशन के खिलाफ यौनुत पिडन के मामले में गवाओं की सूची में शामिल अनीता शयोरान को 12 अगस्त को होने वाले चुनाओं में और इशा के प्रितिनिदी के रूप में शामिल किया गया है। राज्य को वोटिंग का धिकार दिया गया है। संसद में रखे जाने से पहले ही है महजिक औफ चारिकता है। सूत्रों के अनुसार कैबिनेट की बैठेक में इसे मंगलवार को मंजूरी दी गई। अब ऐसे में सरकार मौनसून सत्र में ही इस बिल को संसद में पेश कर सकती है। बता दे कि इस अध्यादेश को लेकर दिल्ली की आमाद्मी पार्टी सरकार और केंज सरकार के बीच काफी लंबे समय से टकराफ देखने को मिला है। देश में मौनसून अपना कहर बरपा रहा है जहां एक तरफ पहाड़ी इलाकों में बादल फटने की खटनाओं ने हिमाचल और उत्राखन में भारी तबाही मचाई। में तरफ इलाकों में भी बारिश के कारण लोगों को खासी परिशालियों का सामना करना पड़ रहा है। आसम विभाग का कहना है कि दिल्ली में लगातार बारिश के इस्तिती बनी रहेगी। पड़ोसी राज्य हर्यान और पश्ची में उत्तर प्रदेश में भी भारी बारिश के संभावना है। दिन भी गतिरोद बरकरार रहा इस बीच खबर है कि विपक्ष की ओर से मोधी सरकार के खिलाफ लोगसभा में आविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी की जा रही है में बीजेपी नेता और सांसत विपक्ष कट बंधन के नाम इंडिया को लेकर विपक्ष पर लगातार हम लावर हैं इसे कड़ी में बीजेपी सांसत रविशंकर प्रसाद ने बीजेपी की संसद्य बैठक के बाद विपक्ष के इंडिया गट बंधन पर संसत के बाहर बोलते हुए 2024 के लोगसबा चुनाओं में बीजेपी के तीसरी बार जीत की भविश्यवानी की रविशंकर प्रसाद ने कहा कि हमें पीएम पर गर्व है हम 2024 मसत्ता में वापस आ रहे हैं पीएम मोदी ने बयान दिया है कि भारतीय राष्ट्य कॉंग्रेस इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना एक विदेशी नागरित ने की थी बीजेपी निता ने आगे कहा कि भारतिय राश्टिय कॉंग्रिस इस्ट इंडिया कमपनी इंडियन मुजाहिदिन पॉपिलर फ्रंट आफ इंडिया ये भी भारत हैं सिर्फ भारत नाम का इस्तिमाल करने का कोई मतलब नहीं है मैं बीजेपी अध्यक शेपी नड़ा ने भी विपक्षी कर बंदन पर तंच कसा नड़ा ने अपनी बात रखने के लिए परिक्षा में फेल हुए बच्चे का उधारन दिया नड़ा ने ट्वीट किया कि एक बच्चा था जो अपनी सभी परिक्षाओं में फेल हो गया था उसके सहपाटे और पडोसी उससे नफरत करते थे इसलिए उसके माता पिता ने उसकी धारना बदलने के लिए उसका नाम बदलने के बारे में सोचा क्या यह मामला इंडिया जैसा नहीं है इसके अलावा केंजरे संसद्य कारे मंतरी फेलाज जोशी ने विपक्ष के प्रस्ताव लेकर आएंगे तो 2024 में 303 से बढ़कर 350 सीटें जीत कर आएंगे दरसल सारा मामला यह है कि बीजेपी संसद्य दल की मीटिंग में धानमंत्री नरेंद्र मोद्य ने विपक्ष दलों के गटबंधन इंडिया पर बयान देते हुए कहा था कि सत्ता चाहने वाले देश को तोड़ने वाले इस इंडिया कंपनी और इंडियन मुझाईदीन जैसे नाम रख रहे हैं इन में भी इंडिया आता है पॉपिलर फ्रंट आफ इंडिया में भी इंडिया नाम आता है लेकिन लोग इससे गुमरा नहीं होंगे ऐसा देशाहीन विपक्ष नहीं इस इंडिया कंपनी से कर रहे हैं अरे आप मनेपूर पर बात करिये ना भारत और पाकिस्तान की 25 अक्तूबर को एहमदाबाद की नरेंद्र मोधी क्रिकेट स्टेडियम में होने वाला वंडे वर्ल्ल कप का एहम मुकाबला रिशर डियूल हो सकता है दरसल यह मुकाबला न इससे में सुरक्षा इजैंसियों ने बी सी सी आए को टूर्नामेंट के शडियूल में बदलाव की सलहा दी है महीं बी सी सी आए के एक शीर शदिकारी ने इंडियन एक्स्प्रेस को बताया कि हम अपने पास मौजूद विकल्पों पर विचार कर रहे हैं और जल्द ही निर के साथ